Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का Prelim Booster News Discussion में। आज है 11 फरवरी 2022। तो आइए देख लेते हैं कि ऐसे कौन से इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स हैं जो आज हम कवर करने वाले हैं। हमारा first article national food security act of 2013 के बारे में है। अभी हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ India ने पार्लियामेंट को ये बताया कि आत्मनिर्भर भारत स्कीम के अंडर में उन्होंने आत्मनिर्भर भारत पैकेज स्टार्ट किया था मई 2020 में, जिसके तहत जो माइग्रेंट लेबर्स थे या फिर जो स्ट्रैंडेड माइग्रेंट्स थे जो किसी जगह पे फंस गए थे, जो ना तो national food security act NFSA के अंडर में कवर हो रहे थे और ना ही किसी स्टेट के पीडीएस स्कीम का हिस्सा थे, उन्हें फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाया गया है। ये सारी बातें अभी पार्लियामेंट को बताई गई। बात करते हैं एनएफएसए 2013 के बारे में। ये फ्री, मतलब ये जो फूड और न्यूट्रिशन सिक्योरिटी है उसे इंश्योर करता है, फ्री नहीं होता। इसमें एक बेसिक कॉस्ट जो भी लोग इसे अवेल करते हैं उन्हें पे करनी होती है, बहुत ही नॉमिनल होती है, ताकि एडिक्वेट क्वांटिटी और क्वालिटी फूड मिल जाए अफोर्डेबल प्राइस पे, ताकि एक व्यक्ति अपनी लाइफ को डिग्निटी के साथ जी सके। जो पीडीएस है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, वो एनएफएसए 2013 के अंडर में ला दिया गया है, उसी का हिस्सा बना दिया गया है। एनएफएसए के तहत सब्सिडाइज्ड फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं अंडर टारगेटेड पीडीएस, यानी कि कुछ हाउस होल्ड्स को टारगेट किया जाता है जो ज़्यादा वल्नरेबल, वल्नरेबल हैं और उन्हें सब्सिडी के फॉर्म में फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं। इसके अलावा होते हैं, देखिए एलिजिबिलिटी में आपको दो प्रकार के हाउस होल्ड्स मिलेंगे। एक तो होंगे पीएचएच यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स, और दूसरे होंगे एएवाई यानी कि अंत्योदय अन्न योजना के तहत आने वाले हाउस होल्ड्स। तो जो प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स हैं उन्हें कवर किया जाता है टारगेटेड पीडीएस में। प्रायोरिटी डिसाइड की जाती है कि इन हाउस होल्ड्स को हम कवर करेंगे पीडीएस के अंडर में। फर्दर जो अंत्योदय अन्न योजना के हाउस होल्ड्स होते हैं वो भी कवर होते हैं। इसमें एक बात यह है कि जो राशन कार्ड इशू होता है वो वुमेन को हेड ऑफ द फैमिली मानते हुए इशू किया जाता है। इस एक्ट के तहत जो हाउस होल्ड अंत्योदय अन्न योजना के तहत आते हैं पर हाउस होल्ड 35 केजी फूड ग्रेन्स दिए जाते हैं, जबकि पीएचएच यानी कि प्रायोरिटी हाउस होल्ड जो होते हैं उनमें 5 केजी पर पर्सन के बेसिस पे पर मंथ अनाज दिया जाता है। उनकी कीमत तीन रुपए, दो रुपए, एक रुपए पर केजी होती है। तीन रुपए चावल के लिए, दो रुपए गेहूं के लिए, और कोई कोर्स ग्रेन है तो उसके लिए एक रुपए पर केजी चार्ज किया जाता है। मील और मैटरनिटी बेनिफिट का प्रावधान भी एनएफएसए 2013 में किया गया था, जिसमें कहा गया था कि किसी भी प्रेग्नेंट वुमेन या लैक्टेटिंग मदर को जो अपने बच्चे को दूध पिलाती हों उन्हें 6000 एक अमाउंट दिया जाएगा उनकी प्रेगनेंसी के दौरान और बच्चे के जन्म के 6 महीने बाद के भीतर में, ताकि बच्चे की और माँ की कुछ बेसिक नीड्स पूरी हो सकें। 14 वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए मील का भी प्रावधान किया गया। फूड सिक्योरिटी अलाउंस देने की बात की गई अगर सरकार फूड ग्रेन्स देने में असफल होती है तो। फर्दर एक ग्रीवांस रिड्रेसल मैकेनिज्म को भी स्टैब्लिश करने के लिए कहा गया डिस्ट्रिक्ट और स्टेट लेवल पे, अगर कोई दिक्कत आती है तो इस मैकेनिज्म को ऑप्ट किया जा सकता है। एनएफएसए टोटल पॉपुलेशन का टू थर्ड कवर कर लेता है 2011 के पॉपुलेशन एस्टिमेट्स के अकॉर्डिंग। 75% रूरल और 50% अर्बन पॉपुलेशन इस स्कीम के तहत कवर हो जाती है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्विफ्ट के बारे में है। स्विफ्ट हाल फिलहाल में काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में है। रशिया और यूएस के बीच में टेंशंस बनी हुई है यूक्रेन के इशू को लेकर। यूक्रेन को नाटो की मेंबरशिप देना चाहता है यूएसए, ऐसी बातें चल रही हैं। रशिया ऐसा चाहता नहीं है, इसलिए वो यूक्रेन के बॉर्डर पे अपनी मिलिट्री को मोबिलाइज करके रखे हुए हैं, including tanks and aircrafts. In that case ऐसा लग रहा है कहीं थर्ड वर्ल्ड वॉर की स्थिति ना आ जाए। यूनाइटेड स्टेट्स ने यह भी कहा कि अंतिम विकल्प के रूप में रशिया को स्विफ्ट से भी बाहर किया जा सकता है। अगर रशिया को स्विफ्ट से बाहर किया जाता है तो इसके क्या इंप्लीकेशंस होंगे और ये स्विफ्ट है क्या? इसका फुल फॉर्म है society for world wide interbank financial telecommunication. इसमें एक बात तो ये क्लियर है कि एक Society है। Society का मतलब ये है कि कई सारे स्टेक होल्डर्स मिलकर इसे चलाते हैं। दुनिया भर में जो इंटरबैंक फाइनेंशियल टेलीकम्युनिकेशन होता है, दुनिया भर में जो अलग अलग बैंक्स हैं, जब ये आपस में फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन करते हैं तो इंफॉर्मेशन को भी कन्वे किया जाता है, मैसेजेस दिए जाते हैं कि इस इंफॉर्मेशन, इस ट्रांजेक्शन को करना है। तो वो ट्रांजेक्शन करने के लिए जो मैकेनिज्म ऑप्ट किया जाता है, जो कम्युनिकेशन सिस्टम ऑप्ट किया जाता है, उसे ही स्विफ्ट कहा जाता है। जैसे एक बैंक से अगर ग्लोबल लेवल पे दूसरे बैंक में किसी दूसरे देश में पैसा भेजना है तो एक इंफॉर्मेशन कन्वे की जाएगी कि हाँ इस बैंक से इस बैंक में पैसा जाना है, तो स्विफ्ट कोड भेजा जाता है बेसिकली एक बैंक से दूसरे बैंक में, जिसके जरिए ये आइडेंटिफाई किया जाता है कि अब बेनिफिशियरी को पैसे दिए जाने चाहिए। तो ये जो पूरा कम्युनिकेशन होता है ये बहुत ही सिक्योर्ड और इंक्रिप्टेड होता है, क्योंकि अगर इसे ब्रीच किया गया तो बहुत बड़े ट्रांजेक्शन्स होते हैं ग्लोबल लेवल पे, वो सभी प्रभावित हो जाएंगे। 1973 में इस सिस्टम को तैयार किया गया था। ये एक मैसेजिंग नेटवर्क है जिसे बैंक और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दुनिया भर में इस्तेमाल करते हैं। ये 11,000 से ज़्यादा बैंकिंग और सिक्योरिटी ऑर्गेनाइजेशंस को कनेक्ट करता है 200 से ज़्यादा देशों और टेरिटरीज में। ये हेडक्वार्टर्ड है बेल्जियम के ब्रुसेल्स में। स्विफ्ट के बारे में एक बात आप बिल्कुल ध्यान से समझिएगा कि ये सिर्फ एक मैसेजिंग प्लेटफॉर्म है जो इंफॉर्मेशन कन्वे करता है। ये ना तो कोई सिक्योरिटीज अपने पास रखता है, ना ही पैसा रखता है और ना ही इसके पास किसी का बैंक अकाउंट होता है। बस ये एक इमीडिएटर की तरह काम करता है जो इंफॉर्मेशन को कन्वे करके या मैसेजेस को एनक्रिप्ट करके भेज के जो ट्रांजेक्शन्स हैं उन्हें फैसिलिटेट करता है एक स्टैंडर्ड मैनर में। यही इसका मेजरली काम है। ठीक है, अब इतना बड़ा स्विफ्ट का जो प्लेटफॉर्म है ये गवर्न कैसे होता है? इसे ओन और कंट्रोल किया जाता है इसके शेयर होल्डर्स के द्वारा। कौन है इसके शेयर होल्डर्स? वही फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस एंड बैंक्स। लगभग 3500 फर्म्स इसका हिस्सा है। ये सभी लोग मिलकर 25 इंडिपेंडेंट डायरेक्टर्स को चुनते हैं जो इस पूरी कंपनी को या इस पूरी Society को रन करते हैं। इन्हें ओवरसी किया जाता है, देखा जाता है जी टेन सेंट्रल बैंक्स के द्वारा, जिनमें Belgium, Canada, France, Germany, Italy, Japan, Netherlands, UK, United States, US, Switzerland और स्वीडन शामिल हैं। फर्दर यूरोपियन सेंट्रल बैंक भी इसका हिस्सा रहता है।
और इसे लीड किया जाता है नेशनल बैंक ऑफ बेल्जियम के द्वारा। 2012 में इस पूरे फ्रेमवर्क को रिव्यू किया गया और स्विफ्ट के ओवरसाइट फोरम में कुछ और देशों के सेंट्रल बैंक्स को शामिल किया गया, जैसे कि India, Australia, Russia, South Korea, Saudi Arabia, Singapore, South Africa, Republic of Turkey, People's Republic of China, ताकि इस पूरे सिस्टम को और इंक्लूसिव बनाया जा सके। अगर रशिया को इससे बाहर किया गया तो क्या होगा? सीधा इंप्लीकेशन आपको समझ में आ रहा होगा, Russia financial transactions global level पे नहीं कर पाएगा। मतलब जो इन्वेस्टर्स रशिया में इन्वेस्ट करना चाहते हैं वो अपने पैसे को ट्रांसफर नहीं कर पाएंगे। तो रशिया का जो इन्वेस्टमेंट है डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स के ऊपर ही उसकी डिपेंडेंस बन जाएगी और एक बार को लेकर काफी ज्यादा नुकसान हो जाएगा रशिया को, ठीक है। तो ये एक रिजॉर्ट हो सकता है जो यूएस ऑप्ट कर ले मे बी रशिया के ऊपर दबाव बनाने के लिए। हमारा next article central media accreditation guidelines 2022 के बारे में है। अभी हाल ही में सरकार ने इन गाइडलाइंस को जारी किया है। ये गाइडलाइंस होती क्या है? प्रेस इंफॉर्मेशन ब्यूरो यानी कि पीआईबी ये मान्यता देता है। एक्रेडिटेशन का मतलब होता है मान्यता। जर्नलिस्ट को दिया जाता है। जर्नलिस्ट को मान्यता या एक्रेडिटेशन इस आधार पर दिया जाता है कि अब गवर्नमेंट ऑफिसेस को या ऑफिशियल फंक्शंस को उसमें शामिल हो सकते हैं, रिपोर्टिंग वगैरह कर सकते हैं। कोई भी कहीं भी तो नहीं घुस सकता ना गवर्नमेंट ऑफिसेस में, पार्लियामेंट में। तो काइंड ऑफ मीडिया पास है यू कैन सी, जिसके तहत वो गवर्नमेंट ऑफिसेस में जा सकते हैं और पार्लियामेंट में भी जा सकते हैं। इसके बिना ऐसी जगहों पर एंट्री पॉसिबल नहीं होती, ठीक है। अब ये पासेस सबको ऐसे ही नहीं मिल जाते, कुछ क्राइटेरिया होता है, कुछ बातें। अगर किसी मान लीजिए व्यक्ति को, किसी जर्नलिस्ट को ये मान्यता दी गई है, ये पास दिया गया है और उसने कुछ गड़बड़ियां की तो ये पास सस्पेंड किया जा सकता है। जैसे कि वो देश की सिक्योरिटी, सॉवरेंटी या इंटीग्रिटी के साथ कुछ गड़बड़ी कर रहा है, किसी ऐसे देश के खिलाफ रिपोर्टिंग कर रहा है जिसके साथ हमारे फ्रेंडली रिलेशंस हैं, पब्लिक ऑर्डर को बेकार कर रहा है, या फिर उसने कोई ऐसा ऑफेंस किया है जो कॉग्निजेबल है, यानी कि उसे बिना अरेंट, बिना वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है। फर्दर उसने डिसेंसी और मोरालिटी को ब्रीच किया हो, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट, डिफेमेशन या ऑफेंस को इंसाइट किया हो, तो उसकी जो मान्यता है वो समाप्त कर दी जाएगी। फर्दर किसी भी जर्नलिस्ट को ये मान्यता दी गई है, ये एक्रेडिटेशन दिया गया है, इसे वो कहीं बता नहीं सकता, ना तो पब्लिक और ना ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे, ना अपने विजिटिंग कार्ड पे लिख सकता है, ना लेटर हेड पे लिख सकता है, और ना ही किसी पब्लिश्ड वर्क पे ये बता सकता है कि भाई मुझे मा, मैं मान्यता प्राप्त हूँ पीआईबी की ओर से, मैं कहीं भी गवर्नमेंट ऑफिस में जा सकता हूँ। ये बताना नहीं, आप बता नहीं सकते, बस आपके पास है, आप उसका इस्तेमाल करिए। जो एक्रेडिटेशन है वो केवल उन्हीं जर्नलिस्ट के लिए अवेलेबल होता है जो दिल्ली एनसीआर रीजन में ही रहते हैं, और उनकी भी कई सारी कैटेगरीज होती हैं। कुछ क्राइटेरिया होता है, जैसे जर्नलिस्ट के पास प्रोफेशनल एक्सपीरियंस कम से कम पाँच साल का होना चाहिए या पंद्रह साल का फ्रीलांसर का एक्सपीरियंस होना चाहिए। कोई वेटरन जर्नलिस्ट हैं या तीस साल का एक्सपीरियंस है, सिक्सटी फाइव ईयर्स की एज जो है कंप्लीट हो गई है, वो भी एलिजिबल है। अगर मान लीजिए कोई न्यूज़पेपर ऐसा एक्रेडिटेशन लेना चाह रहा है तो उसका डेली सर्कुलेशन कम से कम दस हज़ार का होना चाहिए न्यूज़पेपर का, और उसके पास कम से कम न्यूज़ एजेंसी के पास हंड्रेड सब्सक्राइबर्स होने चाहिए। ये रूल्स सिमिलरली न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन जो फॉरेन लेवल के हैं या फॉरेन जर्नलिस्ट पर भी एप्लीकेबल होते हैं।
जो डिजिटल न्यूज़ प्लेटफॉर्म्स हैं वो भी एलिजिबल हैं, लेकिन उनके पास हर महीने 10 लाख यूनिक विजिटर्स होने चाहिए, मतलब नए विजिटर्स जो एक बार आ गए पुराने वो ठीक है। कोई भी no accreditation will be granted, मतलब जो फ्रीलांस जर्नलिस्ट हैं उन्हें मान्यता नहीं दी जाएगी अगर वो फॉरेन न्यूज़ मीडिया ऑर्गेनाइजेशन से किसी प्रकार का कोई संबंध रखते हैं तो। अभी जो गाइडलाइन जारी की गई हैं उनके तहत एक कमेटी को बनाया जाएगा, नाम दिया जाएगा सेंट्रल मीडिया एक्रेडिटेशन कमेटी, यानी कि CMAC। इसे चेयर किया जाएगा प्रिंसिपल डायरेक्टर जनरल के द्वारा, जो कि PIB के हैं उन्हीं के द्वारा। 25 मेंबर्स नॉमिनेट किए जाएंगे सरकार की ओर से जो बाकी फंक्शंस परफॉर्म करेंगे। 2 साल का इनका काम होगा और इन्हें एक क्वार्टर में यानी कि 3 महीने में कम से कम एक बार मीटिंग करनी होगी या फिर और फ्रिक्वेंटली मिलना होगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल विज्ञान ज्योति स्कीम के बारे में है। अभी 100 स्कूलों में इसे रूरल एरिया के इंप्लीमेंट किया गया है। देखिए क्या होता है, सिटीज़ में तो एजुकेशन सिस्टम आपको थोड़ा बहुत बेहतर दिखेगा, जहाँ पे जो गर्ल्स होती हैं वो भी साइंस स्ट्रीम को लेना पसंद करती हैं, लेकिन रूरल एरिया में सिचुएशन ख़राब है। वहाँ पे जो गर्ल्स होती हैं वो बेसिकली ह्यूमैनिटीज़ में जाती हैं या फिर उन्हें ऐसा परसुएड किया जाता है कि ह्यूमैनिटीज़ में चले जाओ, ये आसान होता है, तो साइंस को लेकर उनका रुझान थोड़ा कम रहता है। सरकार चाहती है कि रूरल एरिया में भी जो गर्ल्स हैं वो साइंस को लेकर थोड़ा अपना रुझान दिखाएं, वो साइंस, टेक, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स को ऑप्ट करें। इसी उद्देश्य से इस स्कीम को department of science and tech के द्वारा लॉन्च किया गया ताकि जो गर्ल्स हैं उन्हें स्टेम में जाने के लिए परसुएड किया जा सके, वो परस्यू करे उसे। इसके माध्यम से क्लास 9th के लेवल पे ही उन्हें समझाया जाता है, बताया जाता है कि और पीएचडी लेवल तक उन्हें गाइड किया जाता है कि वो कैसे स्टेम के फील्ड में जा सकती हैं, साइंस, टेक, इंजीनियरिंग और मैथमेटिक्स। इसमें कई तरीके की एक्टिविटीज इन्वॉल्व होती हैं, like science camps, special lectures या क्लासेस, काउंसलिंग स्टूडेंट्स की, रोल मॉडल्स के साथ इंटरेक्शन, टिंकरिंग एक्टिविटीज या फिर नॉलेज पार्टनर्स के साथ, रिसर्च लैब के साथ उनका जुड़ाव, ताकि वो समझें कि साइंस क्या है और उसमें उनका इंटरेस्ट बढ़े। नवोदय विद्यालय समिति एक ऑटोनॉमस ऑर्गेनाइजेशन है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन की, वो इंप्लीमेंट करती है विज्ञान ज्योति को। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ट्यूनिक यूनिफॉर्म के बारे में है। महाराष्ट्र के डीजीपी संजय पांडे जी ने अभी एक सर्कुलर जारी करके कहा कि अब जो सर्टेन रैंक के ऑफिसर्स हैं उन्हें ट्यूनिक यूनिफॉर्म नहीं पहनना होगा। ट्यूनिक यूनिफॉर्म में बेसिकली यूनिफॉर्म के ऊपर उन्हें एक कोट जैसा, ओवर कोट जैसा पहनना होता था, जिसमें एक बेल्ट होती थी जो कंधे से होकर आती थी और यहाँ पे बेल्ट होती थी, एक तलवार भी लेनी होती थी। मतलब काफ़ी यूं कह लीजिए कि ब्रिटिश एरा का ये पूरा यूनिफॉर्म सिस्टम था। कोल्ड क्लाइमेट के लिए ठीक है, वहाँ पर सर्दी होती है तो ज़्यादा कपड़े पहने जा सकते हैं, लेकिन India का क्लाइमेट ऐसा नहीं है। यहाँ पे गर्मी होती है, ह्यूमिडिटी होती है, इतने भारी कपड़े काफ़ी मुश्किल क्रिएट करते हैं। महाराष्ट्र ने कई बार, 2-3 बार साल में ऐसा बोला कि नहीं इसको पहनने की ज़रूरत नहीं है। अभी उन्होंने फाइनली ये ख़त्म ही कर दिया। उन्होंने इसके लिए ये कहा कि देखिए कई बार कंप्लेंट्स मिल रही थी, एक तो ये बहुत महंगे होते हैं और फर्दर इन्हें पहनना भी मुश्किल होता है, इसीलिए फाइनली इसे बंद कर दिया गया।
और अब इसको पहनने की आवश्यकता नहीं होगी। जो पुलिस सब इंस्पेक्टर यानी कि पीएसआई हैं या डिप्यूटी सुपरिंटेंडेंट हैं या एसपी रैंक या उसके ऊपर के जो भी ऑफिसर्स हैं उन्हें इसे पहनने की आवश्यकता नहीं होगी। ये अनकंफर्टेबल था हॉट क्लाइमेट के हिसाब से। सूट, शर्ट, पैंट, टाई और कोट ये एक्सपेंसिव भी हो जाता था और पहनने में भी मुश्किल होती थी। हमारा next article Fairbank disease के बारे में है। हाल ही में union minister of state for health and family welfare ने यह बताया राज्यसभा को कि फेयर बैंक डिसीज और एक्रोमेगली जो डिसऑर्डर है उसके लिए जो भी पेशेंट्स हैं उन्हें सब्सिडाइज्ड रेट पे या फ्री में जो टर्शरी हेल्थ केयर फैसिलिटीज हैं like medical college, central institutes जैसे कि एम्स, वहां पर उनका ट्रीटमेंट करवाया जा रहा है। अब फेयर बैंक डिसीज है क्या, जिसे मल्टीपल एपिफेजियल डिस्प्लेसिया यानी कि एमईडी भी कहा जाता है। ये एक रेयर जेनेटिक डिसऑर्डर है, दस हजार में से किसी एक को होता है। ये बोन के एंड्स को प्रभावित करता है। देखिए होता क्या है कि हड्डियां बढ़ती हैं, जैसे जैसे किस कोई भी बच्चा बढ़ता है उसकी हड्डियां भी बढ़ती हैं, लेकिन हड्डियां बढ़ने का क्रम क्या होता है, हड्डी के जो अगले हिस्से हैं उनमें कार्टिलेज जाके जम जाता है जो कि एक फ्लेक्सिबल कनेक्टिव टिश्यू होता है। बोन के एंड्स पे ये जाके जमता है और इस प्रक्रिया को ओसिफिकेशन कहा जाता है। कुछ समय बाद यही टिश्यूज सॉलिडिफाई हो जाते हैं और बोन्स का रूप ले लेते हैं। लेकिन जिसको एमईडी की प्रॉब्लम होती है उसमें बोन से बन नहीं पाते, पूरी तरीके से सॉलिडिफाई नहीं हो पाता, तो वो बोन्स जो होते हैं वो सही तरीके से फंक्शन नहीं कर पाते। तो इसी प्रकार की बीमारी को फेयर बैंक डिसीज यानी कि एमईडी कहा जाता है। इसमें अक्सर पेन देखने को मिलता है और उन्हें कई बार डॉक्टर्स के पास जाना पड़ जाता है। एक्रोमेगली डिसऑर्डर क्या है? ये एक हार्मोनल डिसऑर्डर है जिसमें होता क्या है कि जो पिट्यूटरी ग्लैंड है उसमें ज़्यादा ग्रोथ हार्मोन्स निकलने लगते हैं। ग्रोथ हार्मोन्स का निकलना बहुत सही होता है बिकॉज इससे ही बच्चे की हाइट बढ़ती है, ग्रोथ होती है। जब बच्चा छोटा होगा तो धीमे धीमे ग्रोथ बढ़ेगी, लेकिन एक बार जब बच्चा बढ़ गया, उसका एक साइज आ गया, तो फिर वो बढ़ता नहीं है। फिर क्या होता है कि उसको, उसका कोई हाथ, कोई पैर, कोई चेहरे का जबड़ा ये बढ़ जाता है, तो ये काइंड ऑफ डिसऑर्डर बन जाता है। इसे एक्रोमेगली बोला जाता है। कई बार इसकी वजह से ही बच्चे की हाइट बहुत ज़्यादा हो जाती है, इसे जाइजेंटिज्म कहा जाता है। तो कुल मिला के इसमें किसी एक बॉडी पार्ट का अनइवन रूप से बढ़ना देखा जाता है। डिसऑर्डर इनहेरिटेड नहीं है पेरेंट्स से, मतलब माता पिता से नहीं आता, किसी को हो जाता है। इसमें फेस, हैंड्स या फीट इनलार्ज हो जाते हैं, joint pain, thicker skin, voice का भारी हो जाना, हेडेक और विजन में प्रॉब्लम, इससे एसोसिएटेड कुछ दिक्कतें हैं जो आ जाती हैं। हमारा next article international court of justice के बारे में है। युगांडा को डीआरसी यानी कि डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कांगो को 325 मिलियन डॉलर्स देने होंगे रिपेरेशन के तौर पे, कंपनसेशन के तौर पे। जो कॉन्फ्लिक्ट 1998 से 2003 के बीच में चला, उससे जो डैमेज हुआ पर्सन का, जिसमें loss of life, rape, child soldiers का रिक्रूटमेंट, सिविलियंस का डिस्प्लेसमेंट, ये सब शामिल है, उसके लिए ये पनिशमेंट दी गई है युगांडा को। ये अभी हाल ही में जजमेंट आया है ICJ, international court of justice का। आईसीजे एक जुडिशियल ऑर्गन है यूनाइटेड नेशंस का, 1945 में इसे बनाया गया था और ये 1946 के अप्रैल से काम कर रहा है।
ये देखिए हेग नीदरलैंड्स में सिचुएटेड है और छह ऑर्गन्स में से ये एकमात्र ऐसा ऑर्गन है जो कि यूएसए में नहीं है। सभी यूएन मेंबर्स इसके मेंबर होते हैं। इसमें पंद्रह जज होते हैं जिन्हें नौ सालों के लिए चुना जाता है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली और सिक्योरिटी काउंसिल के द्वारा। ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश और फ्रेंच। कोर्ट का काम है कि इंटरनेशनल लॉ के बेसिस पे लीगल डिस्प्यूट्स को सेटल करना और एडवाइजरी ओपिनियन भी देना अगर उनके पास कोई मुद्दा आता है तो। ये केवल ऐसे ही डिस्प्यूट्स को सुनते हैं जो इनके पास लाए जाएं, कोई सुओ मोटो डिसीजन ये नहीं लेते, कोई मुद्दे को खुद से नहीं उठाते। कई सारे सब्जेक्ट मैटर ये हैंडल करते हैं like sovereignty, boundary dispute, maritime dispute, trade, natural resource, human right, treaty violation, treaty interpretation और बहुत कुछ। इसमें देखिए जो डिस्प्यूट की पार्टीज होती हैं वो केवल स्टेट हो सकती हैं। मैं या आप जाके आईसीजे में केस नहीं कर सकते कि हमारे पड़ोसी ने हमारा रास्ता रोक रखा है या उसने हमारे घर के सामने कचरा फेंक दिया। इस प्रकार के केसेस वो नहीं देखेंगे। किसी वो इंडिविजुअल का केस नहीं लेते, वो किसी एक देश का केस लेते हैं। और हाँ, ऐसा हो सकता है कि कोई एक देश अपने किसी एक इंडिविजुअल का मामला उठा के किसी दूसरे देश के खिलाफ केस कर दे कि उन्होंने हमारे इस इंडिविजुअल के खिलाफ हैरेसमेंट किया है या कोई दिक्कत क्रिएट करी है, लेकिन पार्टी स्टेट ही होनी चाहिए। ठीक है, आर्टिकल 94 यूएन चार्टर का ये कह रहा है कि जो भी डिसीजन आईसीजे लेगा वो बाइंडिंग होगा, फाइनल होगा और उसकी कोई अपील नहीं की जा सकेगी। रिवीजन करते हैं। एक्रोमेगली डिसऑर्डर ये पर्सन को उसके माता पिता से मिलता है, गलत है, ये इनहेरिटेड नहीं होता। विज्ञान ज्योति स्कीम, इसके माध्यम से गर्ल्स के इंटरेस्ट को बढ़ाया जा रहा है स्टेम में, that's true. Swift Brussels Switzerland में सिचुएटेड है, नहीं, ये ब्रुसेल्स में है, तो ये भी गलत हो गया। National food security act of 2013 subsidise food grains दिए जाते हैं टीपीडीएस में, that's true. ICJ judgments binding नहीं है, गलत है, जजमेंट्स बाइंडिंग होते हैं। आज का सेशन यहीं पे समाप्त होता है। बहुत बहुत धन्यवाद।